सो दोस्तों, आपने PhonePe और पेटीएम जैसे ऐप्स आपने पेमेंट के लिए तो बहुत यूज़ किए होंगे, बट दोस्तों इन्वेस्टिंग करने के लिए ये ऐप्स उतने ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, क्योंकि दोस्तों अगर आप PhonePe से इन्वेस्ट करते हैं mutual funds में, सो आप क्या करते हैं, इनडायरेक्टली आप उन mutual funds के रेगुलर प्लान्स को चूज़ करते हैं, क्योंकि उसमें रेगुलर प्लान्स ही सिर्फ दिखते हैं, उसमें कोई भी डायरेक्ट प्लान नहीं होता है। क्योंकि दोस्तों जब भी आप म्यूचुअल फंड चूज करते हैं तो उसमें आपको कुछ एक्सपेंस रेशियो देना होता है, तो वो एक्सपेंस रेशियो आपकी जेब से कटता है। अब दोस्तों आप जब भी म्यूचुअल फंड चूज करेंगे तो उनके नेम में डायरेक्ट ग्रोथ प्लान होना चाहिए। सो ये आप उनमें आप चेक कर लीजिएगा PhonePe में, अगर आप PhonePe यूज़ करते हैं तो उनमें कोई भी ऐसे डायरेक्ट प्लान ग्रोथ वाले कोई भी आपको mutual funds नहीं मिलेंगे। सिर्फ उनके नाम, जो भी म्यूचुअल फंड आप चूज करेंगे उसके बस नाम लिखा होगा, लेकिन उसमें डायरेक्ट ग्रोथ प्लान नहीं होगा। सो इसके कारण क्या हुआ कि आप basically regular plan indirectly choose कर रहे हो। सो अगर आप रेगुलर प्लान चूज करते हो तो उसमें जो एक्सपेंस रेशो होता है आपको लगता है कि ये टू परसेंट है या थ्री परसेंट है, but in a long run ये काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस क्रिएट कर देता है। सपोज कि किसी भी एक म्यूचुअल फंड का टू परसेंट वो PhonePe चार्ज कर रहा है या फिर पेटीएम ऐप्स ऐसे म्यूचुअल फंड अगर आप इन्वेस्ट करें तो वो टू परसेंट चार्ज कर रहे हैं। अब ये टू परसेंट को क्या किया जाएगा, सपोज आपने फाइव फाइव थाउजेंड इन्वेस्ट किया, इसका टू परसेंट को लिया जाएगा और उसको थ्री सिक्सटी फाइव डेज से डिवाइड किया जाएगा और जो भी पैसा बनेगा वो उस डे का एक्सपेंस रेशो होगा जो कि आपके अकाउंट से कटेगा। अब दोस्तों ये जो पैसा होता है ये करंट जो भी आपका पैसे का अमाउंट चल रहा होता है तो उससे वो कटता है। सपोज कि अभी वो फाइव थाउजेंड अमाउंट अभी आपने इन्वेस्ट किया, कल को वो दो साल या तीन साल के बाद वो फाइव थाउजेंड बढ़ के टेन थाउजेंड या फिफ्टीन थाउजेंड हो जाता है, तो अब उस फिफ्टीन थाउजेंड में से एक्सपेंस रेशो कटेगा जो टू परसेंट है उसको डिवाइड किया जाएगा थ्री सिक्सटी फाइव डेज से और जो भी अमाउंट निकलेगा। सो ऐसे अगर फॉर ए लॉन्ग रन अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो तो जैसे कि दस साल पंद्रह साल के लिए, तो ये दो से तीन चार लाख का भी डिफरेंस क्रिएट हो जाता है, क्योंकि ये अमाउंट भी कंपाउंड होता है आपके पैसे के साथ। सो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं इस तरीके से आप बैक करेंगे आपको ये वेल्थ वाला सेक्शन मिलेगा। वेल्थ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपका ये आ, खुल जाएगा यहाँ पे PhonePe में। तो आप यहाँ पे नीचे आएंगे तो मैं आपको दिखाऊंगा कि प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है जिस वजह से आपको मैं आपको मना करता हूँ इससे आप इन्वेस्ट नहीं करें। सो यहाँ पे अगर आप आएंगे आ, किसी भी बेस्ट एस I P funds में इस तरीके से आप क्लिक करेंगे तो आपको दिख जाएगा ये एस I P Contra fund ये वो। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे ना तो सीधा आपका आ जाएगा ये इन्वेस्ट करने वाला, ठीक है। लेकिन ये डिटेल्स आपको दिखेंगे यहाँ पे, मोर डिटेल्स पे जैसे आप क्लिक करेंगे, ठीक है, इधर भी अभी भी नहीं खुला ये, मोर डिटेल्स पे इस तरीके से आपने क्लिक किया तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे जाने के बाद आपको दिखेगा कि यहाँ पे एक्सपेंस रेशो कितना, एक्सपेंस रेशो है one point seven eight percent, ठीक है। अभी अब यहाँ पे देखिए और भी आपको दिखा रहा हूँ अच्छे अच्छे फंड्स का, कोटक फ्लेक्सी कैप फंड, ठीक है। यहाँ पे आए आप, सी मोर पे आए, इधर भी नहीं दिखेगा आपको, एकदम एग्जैक्टली आपको इस पे ऐसे क्लिक करना होगा तभी आपको दिख जाएगा। देखिए एक्सपेंस रेशो है two point three three percent है।
क्वांट फ्लेक्सी कैप का। अब यही अगर मैं आपको क्वांट फ्लेक्सी कैप का डायरेक्ट आपको मैं ग्रो पे दिखा दूँ, ठीक है। अब यहाँ पे आप लिखिए क्वांट क्वांट फ्लेक्सी कैप, ठीक है, डायरेक्ट ग्रोथ फंड। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो हमारा आ, ये expense ratio zero point five eight percent expense ratio, और यही सेम एक्सपेंस रेशियो आपका यहाँ पे two point three three expense ratio है, two point three three percent. तो आप ये देख सकते हैं कितना बड़ा अंतर आपका आ जाता है। और यह आपका जो डेढ़ परसेंट आपका जो जा रहा है ना, वो आपका ये फ़ोन पे कमा रहा है इससे। तो इस वजह से ये आप फॉर ए शॉर्ट अब म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आप लंबे समय के लिए ऑब्वियसली करेंगे इन्वेस्ट, छोटे टाइम के लिए तो आप करेंगे नहीं। सो जैसे ही आपका ये लंबा एक्सपेक्ट रेशो जो आपका आ जाता है, लंबा टाइम होराइजन, तो उसमें आप इससे अगर करेंगे, कोई सा भी आप उठा लीजिए, अगर आप पराग पराग पारिक का भी अगर आप उठाते हैं तो यहाँ पे देखिए one point four eight percent है पराग पारिक का फ्लेक्सी कैप का फोर एट परसेंट ये आपका। और इसके नाम में भी आप चेक कीजिए, पराग पारिक सिर्फ फ्लेक्सी कैप है, लेकिन यही अगर हमें यहाँ पे अगर इसका डायरेक्ट ग्रोथ प्लान हम लोग को चाहिए, जैसे कि यहाँ पे पराग पारिक हम यहाँ पे लिखेंगे पराग पारिक, पराग पारिक फ्लेक्सी कैप, तो यहाँ पे नेम पे आ रहा है डायरेक्ट ग्रोथ। तो अब ये जो इस नेम पे आ रहा है, तो यहाँ पे अगर हम हम लोग यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए zero point six eight percent है, तो इससे तो काफ़ी कम है ना one point four eight percent. तो इस वजह से मैं आपको बोलता हूँ कि आप ये ग्रो पे शिफ्ट हो जाइए, ग्रो पे या Upstocks पे, जिसके भी जो भी आप इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं उसके नेम में यहाँ पे डायरेक्ट ग्रोथ होना चाहिए। इस वजह से अब ये क्या हो गया कि ग्रो ऐप नहीं कमा रहा है म्यूचुअल फंड से, ठीक है, वो आपको डायरेक्टली उसी एएमसी में इन्वेस्ट करने का आपको मौका दे रहा है और इससे इसके कारण आपका बहुत ही पैसा बच जाता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप इसी फ़ोन पे या पेटीएम ऐप से आप नहीं करें, आप ग्रो ऐप से करें जो भी आपको करना है। इस वजह से गाइज अपने पैसे को बेकार में आप क्यों लूज़ करोगे, आप सिंपली डिस्काउंट ब्रोकर से जाके इन्वेस्ट करो, जैसे कि ग्रो, Zerodha, Upstocks है, इन इन सब के DEMAT ACCOUNT के लिंक्स जैसे ओपन करना है वो सारे मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से ओपन कर सकते हैं। और गाइज वहीं से आप इन्वेस्ट कीजिए किसी भी डिस्काउंट ब्रोकर से, या फिर जिस भी म्यूचुअल फंड में आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं उसके डायरेक्ट एएमसी में जाके आप लॉगिन करके अकाउंट क्रिएट करके वहीं से डायरेक्ट आप पैसे इन्वेस्ट कीजिए, क्योंकि इससे क्या होगा कि आपका बहुत पैसा बच जाएगा। अब जैसे आपको कैसे चूज़ करना है, जो भी म्यूचुअल फंड आप चूज़ कर रहे हैं तो उसके नेम में आप देखिए कि डायरेक्ट ग्रोथ प्लान ये होना चाहिए, ताकि उसमें कोई भी डिविडेंट आ रहा है, कुछ भी आ रहा है, अगर वो तो वो क्या होगा कि वो भी डायरेक्ट आपके पैसे में ही इन्वेस्ट हो जाएगा और आपका पैसा थोड़ा ज़्यादा जल्दी ग्रो होगा। क्योंकि दोस्तों ये जो पैसे हैं ये आपके हार्ड अर्न मनी है, तो इसको बेकार में आप बस एक छोटी सी गलती के कारण आप अपने हार्ड अर्न पैसे को वेस्ट मत करो गाइस, क्योंकि ये सारे इन्वेस्टमेंट आप ही के अकाउंट में जाएगा और ये वेस्ट नहीं होगा। सो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।